नमस्कार, मैं Dr. Ruchi Bajpai, उत्तर प्रदेश राजर्षि टंडन मुक्त विश्वविद्यालय की मानविकी विद्या शाखा के अंतर्गत हिंदी विषय में एसोसिएट प्रोफेसर हूँ। आज मैं इस विश्वविद्यालय के M.A. Hindi कार्यक्रम के पाठ्यक्रम अभिविन्यास ऑनलाइन व्याख्यान या परामर्श सत्र में आप सभी शिक्षार्थियों और जिज्ञासुओं का स्वागत करती हूँ। आज हम लोग, जैसा कि आप लोग इस स्लाइड में देख रहे हैं, वर्तमान में सत्र 2020-21 के जुलाई सत्र 2020 का प्रथम सेमेस्टर प्रारंभ होने जा रहा है। आज इस पाठ्यक्रम परिचय व्याख्यान में इस नवीन सत्र जुलाई 2020 में M.A. Hindi में प्रवेश लेने वाले शिक्षार्थियों के प्रथम वर्ष के पहले सेमेस्टर के प्रश्न पत्रों MAHI 101 आदिकालीन काव्य एवं MAHI 102 मध्यकालीन काव्य तथा इससे पूर्व के जनवरी 2020 में वार्षिक पद्धति के अंतर्गत M.A. Hindi कार्यक्रम में प्रवेश लेने वाले M.A. प्रथम वर्ष के शिक्षार्थियों के प्रश्न पत्र MAHI 01 Hindi काव्य, आदि काव्य, भक्ति काव्य एवं रीति काव्य के अध्ययन के तरीके, संभावित प्रश्न, व्याख्या की विधि, अधिन्यास एवं सत्रांत परीक्षा प्रश्न पत्रों में उत्तर लिखने की पद्धति, प्रस्तुतिकरण के तरीके आदि पर हम लोग चर्चा करेंगे। जैसा कि आपको पाठ्यक्रम से ही स्पष्ट हो गया होगा कि MAHI 101 आदिकालीन काव्य के अंतर्गत आदिकाल से चंदबरदाई कृत पृथ्वीराज रासो, विद्यापति एवं भक्तिकाल से कबीर और जायसी पर विश्लेषणात्मक प्रश्न एवं कबीर तथा जायसी के पाठ्यक्रम में निहित पद्यांशों की व्याख्या तैयार करनी है। MAHI 102 मध्यकालीन काव्य के अंतर्गत भक्तिकालीन कवियों सूरदास, मीराबाई, तुलसीदास तथा रीतिकालीन कवियों बिहारी, घनानंद एवं पद्माकर पर विश्लेषणात्मक प्रश्न एवं पाठ्यक्रम में दिए गए उनके पद्यांशों की व्याख्या का अध्ययन करना है। ध्यान रखें कि आप स्वाध्याय आधारित मुक्त अधिगम प्रणाली के अंतर्गत अध्ययन कर रहे हैं, जिसमें दिन प्रतिदिन कक्षाएं आयोजित नहीं होती हैं। उसकी जगह शिक्षार्थियों को SLM या स्व अध्ययन पाठ्य सामग्री प्रदान की जाती है, उसी से अध्ययन करना होता है।
केवल कठिनाई आने पर परामर्श सत्रों में उसी का निवारण किया जाता है। अधिन्यास का प्रावधान इसीलिए किया गया है कि उसे हल करते समय आप स्व अध्ययन सामग्री को पढ़ें और उसका मंथन करें और जो समस्या आए उसका परामर्श सत्रों में समाधान कर सकें। तो आप देखिए, अध्ययन करिए, स्व अध्ययन सामग्री आपके पास में है, कैसे पढ़ना है यह मैं बता रही हूँ। कोरोना काल में संप्रेषणीय व्यवधान के कारण इस परिचयात्मक सत्र श्रृंखला का आयोजन किया जा रहा है। आपको इस प्रश्न पत्र परिचय के बाद भी जो समस्याएँ आएँ कमेंट बॉक्स में आप लिख सकते हैं, ताकि अगले परामर्श सत्रों में या फ़ोन अथवा व्हाट्सएप पर आपको तदनुसार निर्देशन दिया जा सके। ध्यान रहे कि स्वाध्याय के पश्चात ही समस्या का निर्धारण करें। इन कवियों पर आपने पहले जो भी पढ़ा है उसी में जोड़ते हुए आगे बढ़ना है। अध्ययन क्रम में पहले आप एसएलएम के रूप में मिली हुई बड़े ए फोर आकार वाली पुस्तकों से कवियों पर विश्लेषणात्मक प्रश्न तैयार करेंगे। उसके बाद व्याख्या की तैयारी छोटी वाली पुस्तक रीडर हिंदी काव्य विविधा से करनी है। विवेचना वाली छोटी पुस्तक उच्चतर अध्ययन की है, बाद में यदि आवश्यकता हो तो उसका अध्ययन करें। अब मैं क्रमशः आदिकाल से लेकर रीतिकाल तक के इन सभी कवियों का परिचयात्मक संदर्भ देते हुए प्रश्न पत्र में तैयार किए जाने हेतु संभावित प्रश्न बताऊंगी। इसके बाद अधिन्यास और सत्रांत परीक्षा प्रश्न पत्र के नमूने पर चर्चा होगी। हिंदी साहित्य का प्रारंभिक काल संवत 1050 से संवत 1375 तक माना जाता है। इसे आदिकाल या वीरगाथा काल नाम से अभिहित किया जाता है। इस काल के साहित्य को चार भागों में बांटा जा सकता है: सिद्ध और नाथ साहित्य, जैन साहित्य, चारण साहित्य और फुटकर रचनाएं, जिनके अंतर्गत खुसरो की पहेलियाँ, मुकरियाँ, लौकिक श्रृंगार काव्य, मुल्ला दाऊद का चंदायन और अब्दुल रहमान का संदेश रासक, ढोला मारूरा दूहा, विद्यापति की पदावली इत्यादि आते हैं। इस युग के रासो ग्रंथों की परंपरा में कवियों ने अपने आश्रयदाताओं की प्रशंसा करते हुए काव्य में वीर और श्रृंगार रस की सुंदर अभिव्यंजना की है। चंद बरदाई का पृथ्वीराज रासो इन वीर गाथाओं की कोटि में सर्वोत्तम रचना है। दिल्ली नरेश पृथ्वीराज चौहान के समकालीन सखा सामंत और दरबारी कवि चंद बरदाई वीर गाथा काल के प्रतिनिधि कवि थे। वे सभा, युद्ध, आखेट, यात्रा इत्यादि में पृथ्वीराज चौहान के साथ ही रहा करते थे। चंद बरदाई द्वारा रचित पृथ्वीराज रासो हिंदी का प्रथम महाकाव्य है। इसकी प्रामाणिकता भले ही विद्वानों के बीच विवादग्रस्त रही हो, लेकिन इस महाकाव्य का काव्य सौंदर्य सभी ने एक मत से स्वीकार किया है। इस महाकाव्य के चरित नायक पृथ्वीराज चौहान हैं। संयोगिता स्वयंवर में श्रृंगार रस की अविरल धारा प्रवाहित की है कवि ने। तो चरित नायक द्वारा लड़े गए युद्धों में वीर रस मूर्तिमान हो उठा है। रासोकार द्वारा इस ग्रंथ में प्रायः सभी अलंकारों का प्रयोग किया गया है और लगभग अड़सठ प्रकार के छंद इसमें प्रयुक्त हैं।
इस काव्य ग्रंथ की भाषा हिंदी, गुजराती और राजस्थानी का मिला जुला स्वरूप है। इस प्रकार वीरगाथा काल के प्रतिनिधि कवि चंदबरदाई द्वारा रचित हिंदी का प्रथम महाकाव्य पृथ्वीराज रासो वीरगाथा काल की सर्वश्रेष्ठ रचना है और यह रासो ग्रंथ हिंदी की अमूल्य निधि है। विद्यापति और उनकी पदावली। विद्यापति सन 1360 से 1480 के बीच में मौजूद थे। उनका युग आदिकाल के अवसान का युग था। अनेक दृष्टियों से यह संक्रमण काल माना जाता है। विद्यापति की रचनाओं में यह संक्रमणकालीन प्रवृत्ति प्रमुखता से दिखाई देती है। अपनी रचनाओं कीर्तिलता और कीर्ति पताका में उन्होंने अपने आश्रयदाताओं कीर्ति सिंह तथा शिव सिंह का यशोगान किया है। इन रचनाओं में विद्यापति का युग प्रतिबिंबित होता है। विद्यापति ने संस्कृत, अवहट्ठ और मैथिली में काव्य रचनाएं लिखी हैं। तथापि अवहट्ठ में लिखित कीर्तिलता और कीर्ति पताका तथा मैथिली में लिखित पदावली ही विद्यापति की कीर्ति के आधार हैं। उनकी भाषा संक्रमणकालीन भाषा का ऐतिहासिक रूप प्रस्तुत करती है। वह अपभ्रंश से छूटती हुई और आधुनिक भारतीय भाषाओं की ओर बढ़ती हुई भाषा है। उन्होंने जन भाषा को साहित्यिक गरिमा प्रदान की है। आधुनिक आर्य भाषा के विकास के एक महत्वपूर्ण मध्यकालीन पड़ाव के रूप में उनकी देसिल बयना मिश्रित अपभ्रंश का ऐतिहासिक महत्व है। श्रृंगार प्रधान कविता हिंदी गीति काव्य की एक प्रधान प्रवृत्ति रही है और विद्यापति की कविता में हमें श्रृंगार प्रमुखता से मिलता है। वस्तुतः वे एक श्रृंगार प्रधान भावुक भक्त कवि हैं। उन्हें हम हिंदी गीति काव्य परंपरा का जनक मानते हैं। वे संस्कृत की जयदेव वाली गीति काव्य परंपरा में आते हैं। उनके गीतों ने कृष्ण भक्ति परक समस्त काव्य धारा को प्रभावित किया है। उनकी गीति धारा में बंगाल भी डुबकियाँ लगाता है, मिथिला भी नहाती है और ब्रज क्षेत्र के कृष्ण भक्त कवि भी विनियोजित हो जाते हैं। मैथिल कोकिल विद्यापति हिंदी की श्रृंगारी काव्यधारा के आदि कवि हैं। उनकी सर्वाधिक लोकप्रिय रचना पदावली है, जिसमें उन्होंने राधा कृष्ण की प्रणय लीलाओं का अत्यंत हृदयग्राही वर्णन किया है। पदावली में भक्ति और श्रृंगार दोनों से संबंधित पद हैं, लेकिन भक्ति संबंधी पद राधा कृष्ण के अतिरिक्त शिव, विष्णु, गंगा, दुर्गा आदि अनेक देवी देवताओं की स्तुति में गाए गए हैं, जिनमें अद्भुत तन्मयता है। इस आधार पर विद्यापति के भक्त या श्रृंगारी माने जाने के संबंध में समीक्षकों में विवाद उठा, परंतु वस्तु स्थिति यह है कि विद्यापति मूलतः श्रृंगारी कवि हैं। उन्होंने अपने आराध्य राधा और माधव की श्रृंगारमय भक्ति की है। उनके पद हिंदी गीति काव्य के श्रृंगार हैं। संगीतात्मकता और कोमलकांत भाषा के लिए विद्यापति की पदावली प्रसिद्ध है। विद्यापति के जन सरोकार, जन चेतना, भावात्मक उत्कर्ष, अनुभूति की सूक्ष्मता का परिचय इनकी पदावली ही देती है, जो लोक भाषा मैथिली में लिखी गई है, जिसके कारण इन्हें मैथिल कोकिल कहा गया है। लोक संस्कृति से गहरी संबद्धता होने के कारण उनके असंख्य गीत लोक कंठ में रच बस गए हैं। इनमें मिथिला का समस्त जनजीवन झांकता हुआ दिखाई देता है।
फूलचंद जैन सारंग के शब्दों में कहें तो हम कह सकते हैं कि विद्यापति मदिर यौवन और निर्बाध विलास की राग रागनियों, प्रेम की मादक स्वर लहरियों और अप्रतिम सौंदर्य की मासलता के अब्याज चारण कवि हैं। उनका काव्य विशुद्ध रूप से मुक्त श्रृंगार को लेकर चला है। लेकिन निष्कर्ष रूप में हम यही कहेंगे कि वे एक भावुक भक्त कवि हैं, श्रृंगार प्रधान भावुक भक्त कवि के रूप में हम उन्हें देखते हैं। कबीर का काव्य और उसकी प्रासंगिकता। कबीरदास हिंदी साहित्य के पूर्व मध्यकाल या भक्ति काल के कवि हैं। यह काल संवत 1375 से संवत 1700 तक माना जाता है। तत्कालीन समाज में धर्म के नाम पर बड़ी अव्यवस्था व्याप्त थी। हिंदुओं में अनेक मत मतांतर प्रचलित थे, जिनके कारण लोग धर्म के सच्चे स्वरूप को भूलकर व्यर्थ के कर्म कांडों, अंधविश्वासों तथा पाखंडों में फंसकर धर्म की पोषक शक्ति से वंचित हो गए थे। पंडित और मौलवी धर्म की मनमानी व्याख्या करके हिंदू धर्म और इस्लाम धर्म को परस्पर विरोधी बना रहे थे। ऐसे समय में उसे किसी समन्वयवादी जीवन पद्धति, दर्शन और आचार परंपरा की आवश्यकता थी, जो जीवन की सहज अनुभूति पर आधारित हो। दक्षिण भारत में भक्ति की जिस परंपरा का विकास हुआ था, वह रामानुजाचार्य, निम्बार्क, मध्वाचार्य और विष्णु स्वामी के मतों के विकास के रूप में उत्तर भारत में अनेक रूपों में पुष्पित पल्लवित हुई। इन लोगों ने ऐसे दर्शन का प्रचार किया जिसमें भगवान को भक्ति और प्रेम के माध्यम से पाया जा सकता है। इस भक्ति में जाति पाति और ऊंच नीच का कोई भेद नहीं होता। अहंकार का त्याग करके भगवान के प्रति सच्चे आत्मसमर्पण से मनुष्य भगवान को प्राप्त कर सकता है। भक्तिकालीन हिंदी कवियों में जिन्होंने ईश्वर के निर्गुण रूप को अपनाया, वे निर्गुण मार्गी धारा के माने गए और जिन्होंने सगुण रूप की उपासना का मार्ग अपनाया, वे सगुण मार्गी कहलाए। निर्गुणवादियों में भी जिन्होंने ज्ञान को अपनाया, वे ज्ञान आश्रयी कहलाए और जिन्होंने प्रेम को अपनाया, वे प्रेमाश्रयी कहलाए। महात्मा कबीरदास भक्तिकालीन निर्गुण काव्यधारा की ज्ञानाश्रयी शाखा के संत कवि हैं, इसलिए इस काव्यधारा को संत काव्यधारा भी कहा जाता है। कबीर के अतिरिक्त दादू दयाल, गुरु नानक, रैदास, मलूकदास, नामदेव, दयाबाई, सहजोबाई आदि भी इसी धारा के संत कवि हैं, लेकिन कबीर का नाम इनमें सर्वोपरि है। वे इस धारा के प्रतिनिधि कवि हैं। मध्य युग के स्वतंत्र विचारकों में कबीर का सबसे महत्वपूर्ण स्थान है। युग की विचित्र और विरोधी परिस्थितियों के मध्य वे एक युगांतरकारी प्रतिभा लेकर अवतीर्ण हुए थे। उन्होंने हिंदू मुस्लिम एकता की दिशा में श्लाघनीय प्रयास किया। कबीर का धर्म मानव मात्र की समानता पर आधारित है। मंदिर, तीर्थाटन, माला, नमाज, पूजा पाठ आदि धर्म के बाहरी आचार व्यवहारों और कर्मकांडों की उन्होंने कठोर शब्दों में निंदा की और सत्य, प्रेम, सात्विकता, पवित्रता, ईश्वर प्रेम, सत्संग, सदाचार, कथनी करनी की एकता आदि पर बल दिया।
व्यापक देशाटन के कारण उनकी भाषा में अनेक बोलियों का सम्मिश्रण हो गया है, अतः उसे सधुक्कड़ी या पंचमेल खिचड़ी भी कहा गया है। कबीर स्वयं अपनी भाषा को पूर्वी कहते हैं। दोहा छंद में प्रकट किए गए उनके साक्षात अनुभव साखी के नाम से विख्यात हैं। रमैनी प्रायः चौपाई छंद में लिखी गई है। सबद की रचना पदों के रूप में है। कबीर ने यद्यपि सायास अलंकारों का प्रयोग नहीं किया है, किंतु कविता में अभिव्यक्त महान संदेश की उदात्तता और भावात्मक उत्कर्ष के कारण वे कवि वे कविता में अपने आप आ गए हैं। नाथ और सिद्ध कवियों के प्रभाव से उलटवासियों का चमत्कार भी उनकी कविता में मिलता है। कबीर ने ईश्वर के प्रति प्रेम को दाम्पत्य प्रतीकों के माध्यम से भी अभिव्यक्त किया है, जहाँ जीवात्मा विरहिणी और परमात्मा प्रियतम बन जाते हैं। निर्गुण निराकार ईश्वर के प्रति प्रेम की यह अभिव्यक्ति रहस्यवाद कहलाती है। कबीर के रहस्यवाद में वैष्णवों के प्रपत्तिवाद का भी प्रभाव पड़ा है। सूफियों की धर्म साधना और अद्वैत वेदांत का प्रभाव भी कबीर पर है, लेकिन वे वस्तुतः एक सारग्राही संत कवि हैं। उन्होंने विवेक सम्मत ज्ञान पर बल दिया है। एक सच्चे मानव धर्म की उन्होंने प्रतिष्ठा की है। कथनी करनी की एकता, लोक मंगल का भाव, भौतिकता की अपेक्षा आध्यात्मिकता पर बल, दिखावे का विरोध, समानता की भावना, गुरु का महत्व आदि अनेक ऐसी बातें हैं कबीर के काव्य में, जिनका कि महत्व और प्रासंगिकता कभी कम नहीं होती। मूल्यों के शरण के इस युग में, मूल्यों के संक्रमण के इस युग में कबीर हमारे लिए आज भी प्रासंगिक हैं। सूफी मत और जायसी का काव्य। प्रेम की पीर के अमर गायक मलिक मोहम्मद जायसी भक्तिकालीन निर्गुण काव्यधारा की प्रेमाश्रयी शाखा के प्रतिनिधि कवि हैं। उन्हें सूफी कवि भी कहा जाता है। उनका पद्मावत हिंदी की प्रेमाख्यानक काव्य परंपरा का अद्वितीय ग्रंथ रत्न है, जिसमें उन्होंने अपनी उर्वर कल्पना एवं उत्कृष्ट प्रतिभा के द्वारा जिसमें उन्होंने अपनी उर्वर कल्पना एवं उत्कृष्ट प्रतिभा के द्वारा इतिवृत्तात्मकता के साथ साथ गंभीर रसात्मकता की सृष्टि की है। उन्होंने रत्नसेन और पद्मावती की लौकिक प्रेम की कहानी को आध्यात्मिक उत्कर्ष तक पहुंचाने का प्रयास किया है। सूफी प्रेम पद्धति में परमात्मा को माशूक अर्थात प्रेमिका तथा साधक को आशिक अर्थात प्रेमी के रूप में कल्पित किया जाता है। सूफी प्रेम मार्ग में साधक गुरु की कृपा से परमात्मा के असीम सौंदर्य और महत्व को जानकर उनके अगाध प्रेम में पढ़कर साधना मार्ग के विभिन्न कष्टों और कठिनाइयों को झेलता हुआ अंत में उस परमात्मा से मिल जाता है। इसे साधना के चार सोपानों के रूप में माना गया है, जो क्रमशः शरीयत, तरीकत, हकीकत और मारिफत माने गए हैं, जिनमें से अंतिम मारिफत दशा में साधक की जीवात्मा परमात्मा से एकाकार होकर उसमें लय हो जाती है। अन्य शब्दों में उसे अन अल हक की सिद्धि हो जाती है। आलम लाहूत में जाकर जीवात्मा परमात्मा रूपी माशूक से मिलती है। फारसी सूफी प्रेम काव्यों में लौकिक प्रेम कथाओं की रचना मसनवी पद्धति पर की गई है।
जायसी को प्रायः सूफी कवि कहा जाता है। यह माना जाता है कि उनका पद्मावत एक अन्योक्ति काव्य है, जिसमें रत्नसेन की पद्मावती को प्राप्त करने की साधना आत्मा द्वारा परमात्मा को प्राप्त करने का सूफी प्रेम पंथ है। कहा जाता है कि पद्मावत मसनवी पद्धति पर लिखा गया महाकाव्य है, जिसमें लौकिक प्रेम के माध्यम से आध्यात्मिक प्रेम का वर्णन किया गया है। लेकिन वास्तविकता यह है कि पद्मावत एक लौकिक प्रेम काव्य है। जायसी को जीवन का व्यापक अनुभव था, उनका यही अनुभव पद्मावत में दिखाई देता है। उन्होंने पद्मावत में लौकिक प्रेम कथा को काव्यात्मक स्वरूप प्रदान किया है। सूफी मत एक दर्शन है, जिसमें प्रेम ही भक्ति का साधन है, किंतु सूफी इस सांसारिक प्रेम को इतना उदात्त और दिव्य बना देते हैं कि वह अलौकिक प्रेम में बदल जाता है। हिंदी के सूफी कवियों मुल्ला दाऊद, कुतुबन, मंझन, उस्मान आदि सभी में यह प्रवृत्ति दिखाई देती है। लेकिन यह सूफी पंथ उनकी साधना का प्रधान स्वर नहीं है। उन लोगों ने हिंदुओं की लौकिक प्रेम गाथा को काव्यमय स्वरूप देकर मानवीय एकता का प्रतिपादन किया है और प्रेम के लौकिक तथा उदात्त रूप को अमरता प्रदान की है। जायसी ने भी रक्त की लेई और नैनों के जल से भीगी गाढ़ी प्रीति की चर्चा को अमर बनाने के लिए अपना काव्य लिखा है। उन्होंने अपनी कविता के केंद्र में मनुष्य को रखा है। वह मनुष्य जो सुख में उल्लसित होता है और दुख में रोता है, वह सच भी बोलता है और झूठ भी। ईर्ष्या, द्वेष जैसे सहज मानवीय भाव भी उसमें हैं, लेकिन प्रेम में वह सब कुछ भूल जाता है। जायसी ने इसी मनुष्य के प्रेम को महाकाव्यात्मक गरिमा प्रदान की है। उनका कहना था कि मानुष प्रेम भयउ बैकुंठी, नाहि तकाह छार भर मुंठी। जायसी ने पद्मावत में लोक भाषा अवधि का प्रयोग करते हुए हिंदू लोक संस्कृति को सजीव अभिव्यक्ति प्रदान की है। उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, अन्योक्ति, अनुप्रास, श्लेष, प्रतीप, समासोक्ति आदि अलंकारों का रसानुकूल प्रयोग पद्मावत की विशेषता है। छंदों में प्रायः दोहा और चौपाई का प्रयोग किया गया है। जायसी का पद्मावत भाव और कला दोनों ही दृष्टियों से हिंदी का अनूठा काव्य ग्रंथ है। इसमें नागमती का विरह वर्णन हिंदी साहित्य की अमूल्य निधि है। महाकवि सूरदास। महाकवि सूरदास हिंदी की सगुण भक्तिधारा के कृष्णोपासक कवियों में मूर्धन्य हैं। उनके गुरु पुष्टि मार्ग के संस्थापक वल्लभाचार्य थे। वल्लभाचार्य जी के पुत्र गोसाई विट्ठलनाथ ने अपने पिता के चार शिष्यों तथा अपने चार शिष्यों को मिलाकर अष्टछाप संप्रदाय की स्थापना की, जो कृष्ण भक्ति का एक प्रधान समुदाय है। इन कवियों में सूरदास, नंददास, परमानंद दास, कुंभन दास, कृष्णदास, चतुर्भुज स्वामी, छीत स्वामी और गोविंद स्वामी हैं। ये आठों भक्त श्री कृष्ण के अष्ट सखा के नाम से प्रसिद्ध हुए। वल्लभाचार्य ने शुद्धाद्वैत के सिद्धांत का प्रवर्तन करते हुए पुष्टि मार्गीय प्रेम लक्षणा भक्ति का प्रतिपादन किया। इस भक्ति का चरमोत्कर्ष सूर काव्य में दृष्टिगोचर होता है। पुष्टि मार्गीय भक्त लीला पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण में आत्मसमर्पण युक्त रसात्मक प्रेम द्वारा उनकी नित्य आनंद लीला में लीन रहते हैं।
इसे ही रागानुगा, प्रेम लक्षणा या प्रेमा भक्ति का नाम दिया गया है। सूरदास अपने आराध्य का सदैव स्मरण करते हुए भी उनके लोक सामान्य सहज मानवीय रूप को कभी दूर नहीं होने देते। कृष्ण की बाल लीला, सखा भाव, राधा कृष्ण के प्रेम संबंध का स्वाभाविक विकास, भ्रमर गीत आदि सभी जगह जो भगवान का लोक सामान्य रूप है, उसकी अवतारणा वो हर जगह करते हैं। सूर का सूर सागर रस का उमड़ता हुआ सागर है, जिसमें कहीं भक्ति की, कहीं वात्सल्य की और कहीं श्रृंगार की लहरें उच्छृंखलित और उद्वेलित हो रही हैं। संगीत का कलात्मक उपयोग, ब्रजभूमि की लोक संस्कृति का आत्मसातीकरण, वात्सल्य चित्रण और स्त्री पुरुष संबंधों की स्वच्छंदता अथवा उन्मुक्तता का अनुमोदन सूर के काव्य की अपनी निजी विशेषताएँ हैं। इसीलिए भक्ति काव्य के विकास और उसके रागात्मक वैविध्य में सूर का अपना एक अलग महत्व है। सूरदास के सूर सागर में प्रेम लक्षणा भक्ति का सांगोपांग चित्रण हुआ है। प्रेम के आरंभ, विकास और उसकी चरम परिणति, इन सभी भावदशाओं के चित्रों से सूर काव्य भरा पड़ा है। सूर की कविता में ब्रज की लोक संस्कृति अपने प्राणवान स्वरूप में समुपस्थित है। संयोग सुख के जितने प्रकार के क्रीड़ा विधान हो सकते हैं, वो सब सूर ने लाकर इकट्ठे कर दिए हैं। इसलिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कहा है कि सूर का संयोग वर्णन कोई क्षणिक घटना नहीं है। प्रेम संगीत में जीवन की एक गहरी चलती धारा है, जिसमें अवगाहन करने वाले व्यक्ति को दिव्य माधुर्य के अतिरिक्त और कुछ भी नहीं दिखाई पड़ता। प्रेमा भक्ति सिर्फ संयोगावस्था में ही नहीं होती, वियोग के क्षणों में भी प्रेमी की स्मृति सताती रहती है और आंखों में प्रेमी का नित्य लीला स्वरूप जगमगाता रहता है। भ्रमर गीत को सूर सागर का सबसे मर्मस्पर्शी अंग माना गया है। यह वस्तुतः एक उपालंभ काव्य है। इसमें एक ओर तो गोपियों के कृष्ण के प्रति उत्कट प्रेम एवं विरह भावना की अभिव्यक्ति हुई है, तो दूसरी ओर ज्ञान मार्गी उद्धव के ज्ञान गर्व को खंडित करते हुए सूरदास ने गोपियों द्वारा दिए गए तर्कों के सहारे योग मार्ग या ज्ञान मार्ग पर भक्ति मार्ग की श्रेष्ठता प्रतिपादित की है। यह भ्रमर गीत प्रसंग सूर की उर्वर कल्पना शक्ति और प्रखर प्रतिभा का परिचायक है। गोपियों की प्रेममय तन्मयता, विह्वलता और तर्कशीलता के आगे उद्धव हार मान जाते हैं और पक्के प्रेमी भक्त होकर मथुरा लौटते हैं। काव्य रूप की दृष्टि से सूरसागर को गीतात्मक महाकाव्य कहा गया है। इसमें भावानुभूति की गहरी आंतरिकता है, लेकिन वर्णनात्मकता और कथा तत्व की विद्यमानता के कारण इसमें प्रबंध और गीति के परस्पर विरोधी तत्वों का अनूठा संगम हुआ है। इसमें वर्णित कृष्ण लीला संबंधी विभिन्न पद संगीत की राग रागिनियों में ढले हुए हैं और साथ ही उनमें विविध लीला प्रसंगों का क्रमबद्ध वर्णन भी हुआ है। सूरदास जी की भाषा कृष्ण के लीला क्षेत्र ब्रज की भाषा है, जिसे उन्होंने अपूर्व साहित्यिक गरिमा प्रदान की है और उसकी माधुरी तथा लालित्य के वैभव को चरम उत्कर्ष तक पहुंचाया है। उक्ति वैचित्र्य और वचन वक्रता से सूर का काव्य भरा पड़ा है। अलंकारों का भावोत्कर्ष विधायक प्रयोग उनके काव्य में देखते ही बनता है। कहा जाता है कि सूर जब अपने प्रिय विषय का वर्णन करना शुरू करते हैं तो अलंकार शास्त्र हाथ जोड़कर उनके पीछे पीछे चलने लगता है। उपमाओं की बाढ़ आ जाती है, रूपकों की वर्षा होने लगती है।
हिंदी गीति काव्य में नई नई उद्भावनाओं के साथ छंदों के नवीन प्रयोगों की परंपरा का प्रवर्तन सूरदास ने ही किया। वस्तुतः बारहवीं से सत्रहवीं सदी तक साहित्य और संगीत के क्षेत्रों में जो नया जागरण और कलात्मक उत्कर्ष आया, उसमें महाकवि सूरदास का अप्रतिम योगदान है। सूर की भक्ति प्रेममयी भक्ति थी। स्त्री पुरुष संबंधों का जैसा वैविध्यपूर्ण और सप्राण चित्रण सूरदास ने किया है, वैसा उस युग के किसी अन्य कृतिकार से संभव नहीं हो सका है। विधि निषेध और सामाजिक मर्यादाओं की जकड़बंदी से मुक्त रतिभाव अपने नैसर्गिक रूप में सूर काव्य में दिव्य छटा लिए हुए है। ब्रजभूमि के आभीरों की दीर्घकाल से चली आ रही स्वच्छंद जीवन धारा, ग्राम प्रकृति के मुक्त प्रांगण में निर्बंध विचरण के बीच स्वाभाविक रूप से अंकुरित प्रेम और काम संबंध की निर्विकार उद्दाम भावना सूर की श्रृंगारिकता को एक सामाजिक और सांस्कृतिक परिप्रेक्ष्य में प्रस्तुत करती है। पुष्टि मार्गीय प्रेम भक्ति में भक्तजन शरीर को अपवित्र वस्तु नहीं मानते, क्योंकि यह शरीर उसी परम सत्ता की पावन कृति है। इससे भग, इसे भगवान को सौंपे बिना उस लीला पुरुषोत्तम की लीला अपूर्ण रह जाएगी। इसीलिए राधा और गोपियाँ दैहिक मान मर्यादा भूल जाती हैं। तन्मयता के क्षण में संसार का विस्मरण हो जाता है। सूर के श्रृंगार वर्णन के प्रसंग में इस भगवत विषयक रति से निष्पन्न भक्ति रस या मधुर रस की चर्चा की जाती है। सूर ने श्रीमद् भागवत में वर्णित कृष्ण की कथा को अपनी प्रेमा भक्ति के रंग में रंग कर अनेक नूतन प्रसंगों की मौलिक उद्भावना की है। राधा सूर्य की मौलिक उद्भावना है। श्रीमद् भागवत में कहीं राधा का उल्लेख नहीं मिलता। इसी प्रकार भ्रमर गीत भी सूर की मौलिक कल्पना है और उच्च कोटि का मर्मस्पर्शी काव्य है। वस्तुतः सूर हिंदी भक्ति काव्य की सगुण मार्गी कृष्ण काव्य धारा के प्रतिनिधि और सर्वश्रेष्ठ कवि हैं। भक्ति आंदोलन में उनका अप्रतिम योगदान है। मीरा का काव्य सौंदर्य और सामाजिक चेतना। मध्यकालीन भक्ति आंदोलन वर्ण विभाजित सामंती समाज में मानव मुक्ति के मूल्यवान संघर्ष को केंद्र में रखकर चला था। मीराबाई इस संघर्ष की एक जागरूक प्रहरी के रूप में हमारे सामने आती हैं। इस सामाजिक संघर्ष की प्रेरणा भक्त कवियों को पहले से चली आ रही संत परंपरा से प्राप्त हुई थी। बौद्ध और जैन धर्मों के साथ साथ नाथ और सिद्ध समुदाय, दक्षिण के आलवार भक्तों तथा रामानुजाचार्य, रामानंद, मध्वाचार्य, नामदेव और चैतन्य महाप्रभु आदि महान संतों ने समय समय पर इस ब्राह्मण पुरोहित वर्चस्व वाली वर्ण व्यवस्था से कठिन संघर्ष किया। भक्ति युग को व्यापक लोक जागरण का युग कहा जाता है। इस युग की कविता में मध्ययुगीन सामंती जड़ताओं के विरोध के साथ साथ समाज और संस्कृति के पुनर्निर्माण की चेतना विद्यमान है। भक्त कवियों ने ईश्वर की सर्वव्यापकता व सर्वसुलभता की प्रतिष्ठा करके सामान्य जनता में आत्मगौरव का भाव जगाया और उन्हें पुरानी रूढ़ियों से मुक्त होने की प्रेरणा दी। जन चेतना की इस प्रखरता के कारण ही भक्ति काव्य ने व्यापक आंदोलन का रूप ग्रहण कर लिया। इस दृष्टि से हम देखते हैं कि मीरा के काव्य में सगुण निर्गुण काव्यधारा की संपूर्ण परंपरा अपने सर्वश्रेष्ठ के साथ विद्यमान है। वे कबीर जायसी और तुलसी जैसे कवियों से और आगे बढ़कर मध्ययुगीन समाज में नारी की दारुण स्थिति के प्रति प्रश्न उठाती हैं और भक्ति काव्यधारा में नारी मुक्ति की चेतना का महत्वपूर्ण पक्ष जोड़ती हुई इस आंदोलन की सामाजिक भूमिका को पूरा करती हैं।
छद्म कुल मर्यादा का पोषण करने वाले राणा कुल और समाज का विरोध करती हुई मीरा राजसत्ता के विरोध के साथ साथ पुरुष सत्तात्मक सामंती समाज का भी विरोध करती हुई दिखाई देती हैं। मीरा में सूफियों की सी अनुरक्ति की दृढ़ता और निर्भय तन्मयता भी देखी जा सकती है। मध्यकालीन सामंती समाज में स्त्री पराधीनता की जड़ें बहुत गहरी थीं। स्त्री चाहे उच्च वर्ण की हो या निम्न वर्ण की, सर्वत्र पराधीन और शोषित थी। मध्यकाल में इस्लाम के आगमन के पश्चात की राजनीतिक उथल पुथल ने स्त्रियों का जीवन बहुत कठिन बना दिया था। राजपूत वंश में जौहर आदि की प्रथाएँ वंश की कुलीनता की रक्षा के लिए अनिवार्य हो गई थीं। ऐसे में मीरा की स्वतंत्र आत्माभिव्यक्ति इस समूची सामंती व्यवस्था के प्रति विद्रोह का एक प्रखर बिगुल थी। मीरा को यह रूढ़िग्रस्त सामंती समाज मिला था। यह समाज अपनी स्त्रियों के प्रति बहुत रूढ़िवादी और अनुदार था। कुल की मर्यादा इतनी संवेदनशील हुआ करती थी कि स्त्री द्वारा अपनी इच्छा की स्वाभाविक अभिव्यक्ति मात्र से इसके टूट जाने का खतरा था। मीरा के पति कुंवर भोजराज तथा श्वसुर महाराणा सांगा की मृत्यु के बाद उनका देवर राणा विक्रमाजीत उनका अभिभावक बन बैठा। उसने भगवत भक्ति को जीवन का एकमात्र उद्देश्य मानने वाली मीरा को अनेक प्रकार से आतंकित किया। लेकिन मीरा का भक्ति हठ, उनकी स्पष्टवादिता और रूढ़ि विरोध जड़ीभूत समाज व्यवस्था के लिए एक चुनौती बन गए। मीरा ने बार बार जिस कुल मर्यादा को तोड़ने की बात कही है, वह स्त्री दमन और शोषण में लगी हुई वह छद्म कुल मर्यादा थी, जो उसे जीवित व्यक्तित्व न मानकर निष्प्राण वस्तु समझती थी। आज का आधुनिक कहा जाने वाला समाज भी स्त्री स्वाधीनता के प्रति सहज नहीं है। मीरा युगीन समाज में एक स्त्री की साधु संगत में रमने की गतिविधि ने कितनी ही दुष्टात्माओं को आकृष्ट किया होगा। वैष्णव भक्ति धारा में भी कुछ ऐसी संकीर्णताएँ थीं जिन्हें मीरा जैसी तपस्विनी नारी नहीं सह सकती थी। मीरा ने बड़ी सजगता और आत्मबल के साथ ऐसे छल छद्मों का मुकाबला किया और असह्य यातनाओं से भरे जीवन को बड़ी गरिमा और स्वाभिमान के साथ व्यतीत किया। लोक चित्त में मीरा की पावन असाधारण छवि आज भी विद्यमान है। मीरा की कृष्ण भक्ति श्री कृष्ण के सगुण स्वरूप के प्रति माधुर्य भाव की भक्ति है। इस भक्ति को प्रेमा भक्ति या मधुरा भक्ति भी कहा जाता है। इसे लौकिक प्रेम से भिन्न करने के लिए सगुण भक्तों ने इस भगवत विषयक रति को उज्ज्वल रस कहा है। मीरा की भक्ति विशेष उल्लेखनीय इसलिए है कि उसे सगुण निर्गुण के परिपाटीबद्ध स्वरूप के अंतर्गत नहीं रखा जा सकता। वे भक्ति की उस समूची परंपरा को आत्मसात किए हुए हैं, जिसमें जयदेव, विद्यापति, चंडीदास और चैतन्य महाप्रभु के साथ साथ सिद्ध और नाथपंथी साधु और सूफी संत भी हैं। मीरा की भक्ति का मूल आधार कृष्ण के प्रति एकनिष्ठ प्रेम है। वे उनके सगुण स्वरूप की लीलाओं का गान करती हैं। गिरधर गोपाल मीरा के सर्वस्व हैं, जिनके अलौकिक सौंदर्य के आगे प्रेम विवश मीरा उन पर बार बार बलिहारी जाती हैं। वे क्षण भर भी उन कृष्ण से विलग नहीं होना चाहती, इसलिए उन्हें अपनी आँखों में बसा कर रखती हैं।
मीरा ने गिरधर नागर को स्वकीय भाव से चाहा और पूजा है। उनके लिए श्रृंगार किया, सेज सजाई, उनसे रूठी और उनसे मान भी गईं। कृष्ण को पाकर मीरा ने संसार से पूरी तरह मुँह मोड़ लिया है, क्योंकि वे ही मीरा के अचल अविनाशी सुहाग हैं। मीरा ने ऐसा प्रियतम चुना है जिससे लौकिक जगत में मिलन संभव नहीं, इसीलिए उनकी भक्ति का सबसे प्रगाढ़ और मार्मिक स्वर विरह का है। लौकिक जगत में प्रिय का चिरवियोग ही उनके जीवन की सबसे बड़ी सच्चाई है। इस विरह में मीरा की मनोदशाओं के विविध रूप प्राप्त होते हैं। उनकी विरहानुभूति में अद्भुत आत्मप्रसार परिलक्षित होता है। अलौकिक प्रीतम के प्रति निवेदित मीरा की विरह अभिव्यक्ति में कभी कभी निर्गुण संतों के रहस्यवादी स्वर की भी अनुगूंज सुनाई पड़ती है। मीरा की भाषा राजस्थानी मिश्रित ब्रजभाषा है। लोक जीवन से अकृत्रिम निकटता के कारण मीरा की भाषा में अर्थ की गहरी शक्ति विद्यमान है। संत समाज के निरंतर संपर्क ने भी उनकी अभिव्यक्ति को एक सहज कलात्मकता प्रदान की है। कृष्ण भक्ति और उस भक्ति के लिए मीरा का कठिन संघर्ष दोनों ही असाधारण हैं। मीरा का प्रेम मानवीय, प्रगाढ़ और प्रत्यक्ष है। इसमें अतिशय तीव्रता है, किंतु उच्छृंखलता नहीं है। मीरा कृष्ण के लोकरक्षक एवं लोकरंजक स्वरूप में अपने जीवन के समस्त अभावों की पूर्ति का विधान करती हुई सगुण और निर्गुण काव्य परंपरा के परिपाटीबद्ध रूपों का अतिक्रमण करती हैं। भक्तिकालीन हिंदी काव्यधारा में उनका विशिष्ट योगदान है। गोस्वामी तुलसीदास और उनकी काव्य चेतना। भक्तिकाल मात्र एक काव्य युग युग ही नहीं, बल्कि एक काव्य आंदोलन भी था। कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक और असम से लेकर गुजरात तक संपूर्ण देश में भक्ति काव्यधारा प्रवाहमान थी। कबीर जायसी जैसे श्रेष्ठ कवियों के बाद भी लोगों को एक ऐसे महानायक की आवश्यकता थी जो अधर्म के नाश के लिए जन्म ले और धर्म का उत्थान करे। तुलसी ने राम के रूप में जनमानस को एक ऐसा ही महानायक दिया। उन्होंने राम के शक्तिशील और सौंदर्य से समन्वित स्वरूप, लोकरक्षक स्वरूप को अपने काव्य का नायक बनाकर लोगों को आशा और उल्लास का संदेश दिया। वस्तुतः तुलसीदास लोक मंगल के कवि हैं। भाषा और भाव समस्त क्षेत्रों में तुलसी ने जनता की भावनाओं और क्षमताओं का ध्यान रखा है, इसलिए तुलसी आज भी सर्वाधिक लोकप्रिय हैं। तुलसी की भक्ति संबंधी दार्शनिक विचारधारा अद्वैत एवं विशिष्टाद्वैत से प्रभावित है। उनकी दृष्टि में ब्रह्म और जीव अलग अलग हैं, पर जीव की यह अलग सत्ता माया के कारण दृष्टिगोचर होती है। सिर्फ मायापति प्रभु ही अखंड ज्ञान स्वरूप हैं। शेष जड़ जड़ चेतन सभी पदार्थ और जीव माया के वशीभूत हैं। यद्यपि मायाकृत यह भेद असत्य है, तथापि वह भगवान की भक्ति के बिना करोड़ों उपाय करने के बाद भी नष्ट नहीं होता। गोस्वामी जी ने जीव और शरीर में भी फर्क किया है। तुलसी के अनुसार पंचभूतों से निर्मित शरीर से जीव भिन्न होता है, उसकी अलग सत्ता है। इसीलिए जीव नित्य है, वह मरता नहीं है, आवागमन के चक्र में फंसा रहता है और कर्मों का फल जन्म जन्मांतर तक भोगता रहता है। निष्कर्ष के रूप में तुलसीदास जी भक्ति का महत्व प्रतिपादित करते हैं। ज्ञान प्राप्त करते ही जीव को संसार चक्र और आवागमन चक्र से मुक्ति मिल जाती है। गोस्वामी जी का मत है कि राम भक्ति से ही ज्ञान प्राप्त होता है, परंतु भक्ति भी राम की कृपा से ही मिलती है। गोस्वामी जी अपने युग के हिंदू समाज को संबोधित कर रहे थे। उनकी सामाजिक संरचना में सामंती राजतंत्र की विचार दृष्टि का प्रतिफलन सर्वत्र दिखाई देता है। गरीब निवाज, दीनदयाल, कृपा निधान, दलितों, वंचितों के शरणदाता के रूप में सर्वशक्तिमान प्रभु राम की कल्पना और उनके प्रति दास्य भाव या सेवक सेव्य भाव वाली भक्ति राजा प्रजा संबंधों के बारे में उनकी सामाजिक राजनीतिक मान्यताओं का ही एक भावात्मक रूप है। भक्ति की भावभूमि से मानवीय समानता और एकता का आह्वान करने में तुलसी भक्ति काल के किसी भी कृतिकार से पीछे नहीं है, परंतु वर्णाश्रम व्यवस्था की टूटन, जाति प्रथा के विनाश तथा श्रुति और स्मृति के अनादर से वे बहुत दुखी और संतप्त हैं। कलयुग की करालता के वर्णन में ऐसे प्रसंग बार बार आते हैं। उनका रामराज्य वस्तुतः एक मिथकीय यूटोपिया है। अन्याय, उत्पीड़न, दुराचार, पाखंड और अनैतिकता के राज्य के रूप में वे कलयुग का वर्णन करते हैं। ठीक इसके विपरीत राम राज्य में न्याय, शांति और सर्वत्र सुख है। इस राज्य में वर्णाश्रम के अंतर्गत सभी अपने अपने कर्तव्य का पालन करते हैं, सभी सुखी और संपन्न हैं, आपस में कोई भेद नहीं है, राजा दानी और प्रजा पालक है। इस निर्दय और हृदयहीन संसार में तुलसी के राम राज्य की यह परिकल्पना उत्पीड़ित जनसाधारण के लिए एक चिरकाम्य आदर्श है। इसीलिए उनके संपूर्ण कृतित्व को दरिद्र और वंचित जनसाधारण ने एक थाती के रूप में अपने हृदय से लगा रखा है। तुलसीदास लोक कवि हैं। उन्होंने अपनी कविता जनभाषा ब्रज और अवधि में लिखी है। रामचरितमानस की रचना उन्होंने अवधि में की और दोहावली, कवितावली, विनय पत्रिका आदि उनके ब्रज भाषा के ग्रंथ रत्न हैं। उनकी भाषा में बुंदेलखंडी तथा अरबी फारसी के शब्दों का भी सृजनात्मक प्रयोग होने के कारण उनकी कविता जन जन में लोकप्रिय हुई। कविता के संबंध में तुलसी का विचार लोक मंगल की भावना से अनुप्रेरित है। वे कविता में लोकोपकारी जीवन विवेक की सृष्टि करते हैं। एक श्रेष्ठ कवि के अनुरूप अपने प्रबंध काव्य रामचरितमानस में उन्होंने जीवन के मर्म स्पर्शी प्रसंगों का हृदयग्राही चित्रण किया है। राम वनवास, राम भरत मिलन, सीता हरण प्रसंग में राम की व्याकुलता का वर्णन, लंका कांड में लक्ष्मण की मूर्छा के समय राम की विह्वलता आदि रामचरितमानस के मार्मिक स्थल हैं, जिनका तुलसी हृदय स्पर्शिता के साथ अंकन करते हैं। राम भक्ति काव्यधारा के सर्वश्रेष्ठ कवि एवं लोकमंगल के महान प्रतिष्ठापक गोस्वामी तुलसीदास विरचित विनय पत्रिका हिंदी का एक अति सुंदर गीति काव्य है। इसमें तुलसी ने अपनी दर्शन व भक्ति संबंधी विचारधारा को व्यक्त किया है। जैसा कि नाम से स्पष्ट है कि इसमें प्रभु राम तक अपनी विनम्र प्रार्थना पत्र के माध्यम से पहुंचाने की कल्पना की गई है। वस्तुतः यह तुलसी का आत्मनिवेदन है। कवितावली गोस्वामी तुलसीदास की मुक्तक रचना है, पर रामकथा से भी इसका घनिष्ठ संबंध है। इसका विभाजन रामचरितमानस के समान सात कांडों में तो हुआ ही है। इसका उत्तरकांड विविध विषयों से सुशोभित है। कवितावली में तुलसी ने अपने युग का अत्यंत व्यापक और यथार्थ चित्रण प्रस्तुत किया है। भाषा और भाव सभी दृष्टियों से तुलसी की कविता अत्यंत उत्कृष्ट है, इसलिए उनका कृतित्व जन जन का कंठहार बन गया है। छंदों, अलंकारों का वैविध्य तथा भावानुकूल संगीतात्मकता उनके काव्य में सर्वत्र है। जनभाषा अवधि को काव्य भाषा के रूप में प्रतिष्ठित करने में उनका अमूल्य योगदान है। हिंदी भक्ति काव्य को उनकी देन अविस्मरणीय है।
कवि घनानंद। भक्तिकालीन काव्यधारा के क्षीण होते होते हिंदी साहित्य में रीति काव्यधारा का वर्चस्व हो गया था, लेकिन वह भक्ति धारा इतनी प्रबल थी कि रीति काव्यधारा दो भागों में बट गई। प्रथम तो रीतिबद्ध कविताओं के रचनाकार हैं और दूसरे रीति मुक्त काव्यधारा के अमर गायक। घनानंद का नाम रीति मुक्त स्वच्छंदतावादी कवियों की पंक्ति में ही सम्मिलित है। उनकी कविता हृदय के सहज भावोल्लास के रूप में निःसृत हुई है। घनानंद के काव्य की मूल संवेदना ही प्रेम है और उसी से सारा काव्य स्पंदित हो रहा है। उनके इस प्रेम में स्वानुभूति की तीव्रता भरी हुई है, जो उनके व्यक्तित्व के संस्पर्श से और भी अधिक दिव्य एवं अलौकिक बन गई है। घनानंद की भाषा ब्रज भाषा है। उनके काव्य में अलंकार भावोत्कर्ष के साधन के रूप में ही प्रवृत्त हुए हैं। लक्षणा और व्यंजना के सुंदर प्रयोग ने घनानंद की कविता को विलक्षण अर्थ गांधीर्य प्रदान किया है। कविवर बिहारी। बिहारी रीतिकालीन हिंदी काव्य की रीतिबद्ध काव्यधारा के सर्वप्रमुख कवि रहे हैं। उनका एकमात्र ग्रंथ बिहारी सतसई उनकी अक्षय कीर्ति का आधार है। इसमें 700 दोहे हैं। बिहारी की कविताओं को कथ्य के रूप में देखने पर उनमें तीन विशेषताएँ दिखाई देती हैं। प्रथम तो श्रृंगार परक दोहे हैं जो संख्या में सर्वाधिक हैं। दूसरे नीतिपरक दोहे हैं जिनमें सामाजिक अनुभवों के आधार पर उपदेश दिया गया है और तीसरे भक्तिपरक रचनाएँ हैं। बिहारी की भाषा ब्रज भाषा है। बिहारी की समाज शक्ति, उनकी समाज शैली समूचे विश्व साहित्य में बेजोड़ है। अल्प शब्दों में आलंकारिक चमत्कार के द्वारा अधिकाधिक अर्थ व्याप्ति की सामर्थ्य उनके काव्य में विद्यमान है। रस की संपूर्ण सामग्री का समावेश उसमें किया गया है। उत्तरोत्तर नूतन प्रसंगों की उद्भावना की अद्भुत क्षमता बिहारी में दृष्टिगोचर होती है। उन्होंने दोहे जैसे छोटे से छंद का प्रयोग करके उसमें भाव और अर्थ का लहराता हुआ अथाह सागर भर दिया है। इसीलिए समीक्षकों ने कहा है कि सतसैया के दोहरे ज्यों नावे के तीर, देखन में छोटे लगे, घाव करें गंभीर। बिहारी ने कोई रीति या लक्षण ग्रंथ नहीं लिखा, तब भी उनकी कविता काव्यांगों के लक्षणों का उदाहरण प्रतीत होती है। उनकी बहुज्ञता और जीवनानुभव अनुपम है। उन्होंने रीतिकालीन हिंदी काव्य को अपनी प्रतिभा का संस्पर्श देकर पूर्ण उत्कर्ष तक पहुंचाया। आचार्य कवि पद्माकर। पद्माकर रीतिकाल के अंतिम खेमे के कवियों में सर्वाधिक उल्लेखनीय हैं। आचार्य और कवि दोनों रूपों में उनकी प्रसिद्धि है। उन्होंने तीन प्रकार के काव्य ग्रंथों की रचना की है। एक तो प्रशस्ति काव्य, दूसरे रीति काव्य और इसके अतिरिक्त भक्ति काव्य। हिम्मत बहादुर विरुदावली और प्रताप सिंह विरुदावली उनके प्रशस्ति काव्य हैं। पद्माभरण और जगत विनोद उनके रीति ग्रंथ या लक्षण ग्रंथ हैं, जिनमें क्रमशः अलंकार तथा नायिका भेद का वर्णन है। प्रबोध पचासा, गंगा लहरी, राम रसायन आदि उनके भक्ति वैराग्य परक ग्रंथ हैं, जिनकी रचना उन्होंने बाद के काल में की थी। लेकिन पद्माकर की प्रसिद्धि का मूल आधार उनकी श्रृंगारिक रचनाएँ ही हैं। वे श्रृंगार रस के सिद्ध वाक कवि थे। उस समय का दरबारी वातावरण श्रृंगार काव्य की रचना के सर्वथा अनुकूल भी था।
श्रृंगार वर्णन के संदर्भ में पद्माकर का ध्यान भाव की अपेक्षा वस्तु वर्णन पर अधिक है। चित्रधर्मिता उनके काव्य की सबसे बड़ी विशेषता है। वे हास विलासमय जीवन के कवि हैं। जीवन के उल्लास और माधुर्य पक्ष की बड़ी मनोहारी अभिव्यक्ति उनके काव्य में हुई है। उनका होली वर्णन संबंधी यह सवैया बहुत प्रसिद्ध है, जिसमें नैन नचाई कहो मुस्काई, लला फिर आइयो खेलन होरी कहकर नायिका रंग, नायक को रंगों से सराबोर करके अपने कटाक्ष कुशल नेत्रों से निहारती है और पुनः इसी प्रकार से अपने को आकर रंगवाने का आमंत्रण देती है। उनका प्रकृति वर्णन प्रायः वर्णनात्मक और वस्तु परिगणनात्मक प्रकार का है। पद्माकर ने ब्रजभाषा का प्रयोग किया है। अनुप्रास की सुंदर छटा लिए हुए माधुर्य एवं प्रसाद गुण संपन्न उनकी भाषा लोक जीवन के मुहावरों और कहावतों के प्रयोग के कारण अत्यंत प्रभावशाली हो गई है और यही उनकी लोकप्रियता का आधार है। निश्चय ही वे श्रृंगार के रस सिद्ध कवि हैं। तो इस उपयुक्त प्रकार से मैंने पाठ्यक्रम में निहित कवियों के संदर्भ में आपको थोड़ा परिचय दिया है और जब आप लघु प्रश्न या दीर्घ प्रश्नों में कवियों का जो विवरण है वो आरंभ करेंगे, उसके आरंभ में शब्दावली का प्रयोग कर सकते हैं। व्याख्या के अंतर्गत संदर्भ के लेखन में या जो आपको बिंदु बनाने हैं काव्यगत सौंदर्य के, उसमें भी आप प्रयोग कर सकते हैं इस प्रकार का, कि जिसमें कि कवि की एक सामान्य जानकारी होती है और विविध बिंदुओं पे दो तीन वाक्य होते हैं। इस प्रकार से आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो ये जो MAHI 101 आदिकालीन काव्य और MAHI 102 मध्ययुगीन काव्य हैं, इनके दोनों के पाठ्यक्रमों के संबंध में संभावित प्रश्न भी मैंने बनाए हुए हैं, जिनको कि आप PPT में देख सकते हैं। अब हम लोग एक नज़र ये दोनों जो प्रश्न पत्र हैं, ये सेमेस्टर जुलाई 2020 वाले, जुलाई 2020 में जिन लोगों ने प्रवेश लिया है उनके जो दिसंबर में परीक्षा जिनकी होगी उसका जो पहला PAPER और दूसरा PAPER है MAHI 101 और 102, उनके अधिन्यास पर कुछ चर्चा करते हैं प्रश्नों पर। अधिन्यास आप लोगों के पास होंगे ही जो आपने डाउनलोड किए हुए हैं। तो हम लोग पहले देखते हैं MAHI 101 आदिकालीन काव्य के अधिन्यास प्रश्न पत्र को। इसमें देखिए दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है। पहला है विद्यापति पर। मैंने अभी जो बताया और विद्यापति पर एक अलग मेरा और भी लेक्चर है जिसमें मैथिल कोकिल विद्यापति के बारे में बताया हुआ है, उससे स्पष्ट हो जाएगा और आपके पास पाठ्य सामग्री है ही। पृथ्वीराज रासो अगला प्रश्न है। पृथ्वीराज रासो पर इसके काव्य रूप को निर्धारित करते हुए उसमें निहित काव्यात्मक सौष्ठव का वर्णन करना है। तो आपको जो पाठ्य सामग्री में पृथ्वीराज रासो का जो भी मैटर है तो उसमें काव्य रूप, काव्य रूप का मतलब होता है कि प्रबंध काव्य है, यह यह काव्य की मुक्तक काव्य है। मतलब काव्य मुख्य रूप से दो प्रकार का होता है। एक तो प्रबंध काव्य होता है जिसमें धारावाहिक कथा होती है और घटनाओं का पूर्वापर संबंध होता है और एक संबद्धता होती है। और काव्य रूप की दृष्टि से ये तो प्रबंध हो गया। और दूसरा होता है मुक्तक काव्य, जिसमें कि प्रत्येक छंद अपने आप में अर्थ की दृष्टि से स्वतंत्र होता है, उनका उसमें कोई धारावाहिक कथा नहीं होती है और प्रत्येक पद अपने, पद्य अपने में पूर्ण होता है छंद। तो इस प्रकार दो का, तो पृथ्वीराज रासो पहला प्रकार का जो मैंने पहले बताया कि प्रबंधात्मक काव्य रूप के अंतर्गत है, इसका काव्य रूप प्रबंधात्मक है। यह एक महाकाव्य है, जैसा कि मैंने परिचय में बताया था चंद बरदाई का परिचय देते समय। और फिर इसके काव्यात्मक सौष्ठव को आपको लिखना है। काव्यात्मक सौष्ठव में कई बिंदु बनते हैं, जैसे कि एक तो कथानक संगठन होता है, चरित्र, इसके बाद चरित्र चित्रण, रस व्यंजना और इसके बाद भाषा, छंद, अलंकार इत्यादि उसके जो कलात्मक तत्व होते हैं, वस्तु वर्णन। तो इस सभी दृष्टिकोणों से, मैटर से आपको हेडिंग बना बना कर लिखना होगा। कबीर काव्य में दर्शन, भक्ति और सामाजिकता पर अपने विचार व्यक्त कीजिए, ये तीसरा प्रश्न है। तो कबीर के काव्य में थोड़ा कबीर का परिचय देते हुए और उसके बाद उनके दार्शनिक विचारों और जो निर्गुण भक्ति है, उनकी निर्गुण ज्ञानाश्रयी भक्ति और समाज संबंधी जो उनके उपदेशात्मक विचार हैं, इस पर मैंने अभी थोड़ी बहुत चर्चा भी की है, तो आप उसको सामग्री से देखकर इस प्रकार से लिखेंगे। और ये देखिए छः अंकों के प्रश्न हैं दीर्घ वाले, तो इसमें आपको करीब चार पेज लिखना होगा। इसके बाद देखिए लघु उत्तरीय प्रश्न है, पृथ्वीराज की प्रामाणिकता पर, कबीर काव्य पर सिद्ध और नाथ के प्रभाव, साहित्य के प्रभाव का, सूफी प्रेम काव्य धारा में जायसी का स्थान। देखिए ये जो स्थान निर्धारित करने वाले प्रश्न होते हैं, इसमें हमेशा कोई काव्य धारा लिखी होती है तो उस काव्य धारा के जो भावगत और कलागत विशेषताएं होती हैं उसके आधार पर ही उस कवि को निर्धारित किया जाता है स्थान को उसके। तो पहले उस काव्य धारा की विशेषताएं बताई जाती हैं और फिर ये बताते हुए कि वो विशेषताएं उनके काव्य में कहाँ तक मिलती हैं, उस प्रकार से उनका निर्धारण किया जाता है। अब एक प्रश्न है, विद्यापति की का जो प्रभाव परवर्ती काव्य धाराओं पर क्या पड़ा है, तो ये विद्यापति जो है मैटर उसमें है काफ़ी, और मैंने जो लेक्चर दिया था उसमें भी है। पद्मावत में लोक तत्व संबंधी वैशिष्ट्य, ये लोक तत्व संबंधी वैशिष्ट्य आप मटेरियल में देखिएगा जहाँ पे लिखा होगा कि जायसी ने हिंदुओं के तीज त्योहारों और उनके उत्सवों का जिस प्रकार से वर्णन उसमें किया है अपनी कहानी में, नागमती के वियोग वर्णन में भी आप देखेंगे कि जो बदलती हुई प्रकृति की स्थितियाँ होती हैं, तीज त्यौहार होते हैं, उसमें किस प्रकार से बदलती हुई उसकी वियोग वेदना का वो वर्णन करते हैं। तो उसमें होली, दिवाली और तरह तरह के त्योहारों का और मतलब लोकगीतों का वर्णन भी वो करते हैं। तो इस तरह से लोक तत्व पद्मावत में लोक तत्व का वैशिष्ट्य दिखाई देता है और उसको आप मटेरियल से और अपने हिसाब से समझ कर लिखिएगा। कबीर और जायसी के रहस्यवाद की तुलना करते हुए उनका वैशिष्ट्य बताइए। तो कबीर और जायसी, कबीर के रहस्यवाद में जो आत्मा और परमात्मा के संबंधों की जो चर्चा की जाती है, आत्मा के परमात्मा के प्रति प्रेम का वर्णन है, तो उसमें वैष्णवों के प्रपत्ति मार्ग का प्रभाव इस रूप में है कि जीवात्मा को प्रेयसी के रूप में और विरहिणी के रूप में और परमात्मा को प्रियतम के रूप में कल्पित किया गया। और जायसी के रहस्यवाद में परमात्मा को माना गया है माशूक या प्रेमिका और जीवात्मा को प्रेमी के रूप में कल्पित किया गया है। और इसके अतिरिक्त भी जो जायसी हैं वो चूँकि सूफी प्रेम पंथ से प्रभावित हैं और कबीर पर वैष्णवों के प्रेम भाव और भक्ति भाव का प्रभाव है, तो इस रूप में इनके रहस्यवाद को आप उदाहरण देते हुए स्पष्ट करेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं लिखना है, डेढ़ पेज या दो पेज लघु उत्तरीय प्रश्नों को करना है। और आप लोग कोशिश ये कीजिए अधिन्यास में कि 24 पेज की आपकी उत्तर पुस्तिका होती है तो आपका 24 पेज में पूरा हो जाना चाहिए, अन्यथा ज़्यादा होगा तो फिर अंकों पर प्रभाव पड़ सकता है। हाँ, और अब हम देखते हैं MAHI-102 मध्यकालीन काव्य के अधिन्यास प्रश्न पत्र पर एक नज़र। देखिए, इसमें वात्सल्य और श्रृंगार के अनूठे कवि के रूप में सूरदास का मूल्यांकन करने के लिए है एक दीर्घ प्रश्न। तो इसमें आपको वात्सल्य और श्रृंगार वर्णन सूरदास का जो है वो उसके दोनों ही पक्ष आपको, वात्सल्य का संयोग और वियोग पक्ष, श्रृंगार का भी संयोग और वियोग पक्ष जो उनका है उसकी विशेषताएँ और संबंधित उदाहरण आपको देने हैं। सूर के बारे में कहा जाता है कि वो वात्सल्य का कोना कोना झाँक आए हैं। कहने का मतलब ये है कि वात्सल्य के संयोग और वियोग पक्ष का, उसके विभिन्न उसकी भाव दशाओं का, विभिन्न प्रकार के जो उन्होंने प्रसंग लिए हैं उनका ऐसा वर्णन उन्होंने किया है, इतना उसको परिपूर्णता तक पहुंचाया है कि वात्सल्य को, वात्सल्य भाव को उन्होंने रस दशा तक पहुंचा दिया है। उससे पहले वात्सल्य रस रूप में नहीं माना जाता था, लेकिन सूर ने जो वात्सल्य वर्णन किया उसके बाद से वात्सल्य को रस, आचार्यों ने रस की संज्ञा दे दी। और श्रृंगार तो वैसे भी रस राज कहा जाता है, क्योंकि श्रृंगार एक ऐसा भाव है जो मूल भाव है जीवन का। तो ये यही एक ऐसा भाव है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के विवेचन में लोभ और प्रीति निबंध में आपने देखा होगा, कभी अगर पढ़ा हो, कि ये एक ऐसा भाव है कि जो सुख में बिल्कुल अलग प्रकार की चेष्टाएँ उत्पन्न करता है और दुख में बिल्कुल ही अलग प्रकार की चेष्टाएँ इसमें होती हैं और पूरा जीवन मनुष्य का इसमें इससे प्रभावित रहता है। और ये मूलतः रति विषयक जो भाव है वो श्रृंगार रस के रूप में निष्पन्न होता है। वो चाहे भगवत विषयक रति हो या संतान प्रेम हो, वो भी जो संतान के प्रति जो रति भाव होता है तो वो वात्सल्य के रूप में उत्पन्न होता है, साहित्य में दिखाई देता है। और देव विषयक रति को भक्ति कहते हैं अंततः, लेकिन मूलतः इसका भाव रति ही है जो श्रृंगार का मूल भाव है। तो इसलिए श्रृंगार एक बहुत समावेशी भाव है और इसकी सूर ने जिस प्रकार से अवतारणा अपने काव्य में की है, श्रृंगार के संयोग और वियोग पक्षों को जो पूर्णता प्रदान की है अपने वर्णनों के माध्यम से, राधा कृष्ण की, गोपियों की लीला के माध्यम से, और फिर भ्रमर गीत में वियोग पक्ष का जो चित्रण किया उन्होंने, तो इसमें श्रृंगार के रस राजत्व को उन्होंने चरमोत्कर्ष तक पहुंचाया है, तो इसलिए वात्सल्य और श्रृंगार के अनूठे कवि के रूप में उनको माना जाता है और ये सब सभी आपको इसमें इस प्रश्न में लिखना होगा। मीरा के काव्य में निहित प्रेम और भक्ति के स्वरूप का वैशिष्ट्य बताइए। मीरा पर अभी मैंने देखे थोड़ा बताया भी है और ये पर्याप्त आपके मैटर में मैंने पलट के देखा है। तो काव्य में निहित प्रेम, तो उनकी वही जो प्रेमा भक्ति, मधुरा भक्ति है कृष्ण के प्रति, और कृष्ण भक्ति की वो मानी भी जाती हैं, लेकिन उनकी भक्ति का वैशिष्ट्य जो अलग से जो मैंने बताया कि उसमें निर्गुण और सगुण इसकी कोई सीमा रेखा नहीं निर्धारित की जा सकती। एक बहुत ही निखरे हुए रूप में और निर्गुण और सगुण दोनों प्रकार की भक्तियों का समन्वय भी उनके कृष्ण प्रेम में मिलता है और वो जो उनका जीवन संघर्ष है वह पूरा उनके काव्य में उद्घाटित हुआ है। तो भक्ति इस रूप में उनके प्रेम और भक्ति के स्वरूप में, जिसमें कि उनकी सामाजिक चेतना स्पष्ट है, इस रूप में आपको लिखना है। मुक्तक काव्य परंपरा में कविवर बिहारी का स्थान निर्धारित कीजिए, ये जो प्रश्न है इसमें बिहारी ने जैसे मैंने बताया कि दोहा छंद का बिहारी ने प्रयोग किया है और उसमें उन्होंने जिस प्रकार से उक्ति वैचित्र्य के आधार पर संपूर्ण रस सामग्री का समावेश किया, जो पूर्णता उन्होंने लाई, क्योंकि उन्होंने मुक्तक काव्य का प्रयोग किया। मुक्तक काव्य में क्या होता है कि प्रत्येक छंद अपने में भाव की दृष्टि से पूर्ण होना चाहिए। तो अब दोहा एक छोटा सा छंद है, लेकिन एक एक दोहे में उन्होंने इतना गंभीर, इतना व्यापक अर्थ भर दिया कि एक एक दोहे के चार चार छः छः अर्थ हो जाते हैं। तो इस प्रकार से उन्होंने गागर में सागर भरने का प्रयास किया है और इसको आप हेडिंग में कर करके लिखेंगे कि दोहे जैसे छोटे छंद का प्रयोग, ये भी हेडिंग पड़ेगी, समस्त रस सामग्री का समावेश, उक्ति वैचित्र्य, ये सब हेडिंग पड़ेगी, भाषा की समाज शक्ति, कल्पना की समाहार शक्ति, ये सब हेडिंग्स इसमें पड़ेंगे। और मैटर से देख के आप इसको मिला के और बिहारी का शुरू में जैसे मैंने बताया बिहारी के परिचय में आपकी रीतिकाल की कौन सी धारा के हैं, ऐसे करके प्रारंभ करके और उसके बाद प्रश्न जो पूछा गया उसका विकास करेंगे। और अंत में आपको निष्कर्ष अवश्य लिखना है प्रश्नों में, तीन चार लाइन का निष्कर्ष प्रश्नानुरूप आपको उत्तर में अंत में लिखना होगा। अच्छा, अब इसके लघु प्रश्न देखिए। तुलसी काव्य में मर्म स्पर्शी जीवन प्रसंगों की अभिव्यक्ति का वैशिष्ट्य, जो मैंने अभी आप लोगों को बताया उसमें भी है और मैटर में भी जो आपको एस एल एम मिला उसमें भी पर्याप्त है। मीरा के काव्य में सामंती सामाजिक रूढ़ियों ये भी मैंने बताया हुआ है और उसमें भी है मैटर में आपके। बिहारी की बहुज्ञता, अब देखिए बहुज्ञता के उदाहरण ऐसे हैं जैसे किसी दोहे में बिहारी बता रहे हैं। अब एक तो जैसे आपने बिहारी का सुना होगा, शुरू में ही है जो पहला दोहा है उसका बिहारी सतसई का कि मेरी भव बाधा हरो राधा नागरी सोई। तो इसमें अंत में जो है कि जातन की झाई पर श्याम हरित दुती हुई, तो इसमें रंगों के मिश्रण का उल्लेख जो बिहारी ने किया और उनके बहुत सारे दोहों में ज्योतिष संबंधी उनके ज्ञान का परिचय मिलता है, वैद्यक संबंधी ज्ञान का परिचय मिलता है और लोक व्यवहार का ज्ञान तो उन्हें था ही। जैसे कि वो एक दोहे में कहते हैं कि आवत जात न जानियतु तेजहि तजी सेरानु, घरा जमाई लो घट्यो खरो पूस दिन मानो। मतलब घर जमाई अगर ज़्यादा दिन अपने ससुराल में रहे कोई जो दामाद है तो उसका सम्मान वैसे घट जाता है जैसे पूस के दिनों में सूर्य का तेज घट जाता है। तो इसमें उनका लोकानुभव भी दिख रहा है और दूसरे की जो ऋतुओं के प्रति जो उनका ज्ञान है और जो प्राकृतिक ज्ञान है, उनका प्रकृति निरीक्षण जो सूक्ष्म उनका है, वो सब उसमें दिखाई दे रहा है। तो बिहारी बहुगीता पे इस प्रकार के आप उनके दोहों से उदाहरण देते हुए या उपशीर्षक भी डाल सकते हैं अगर आपको मिल जाए कि इसमें इस इसका ज्ञान दिख रहा है, इसमें रंगों के संयोजन का ज्ञान दिखाई दे रहा है, ज्योतिष संबंधी ज्ञान दिख रहा है या और कोई भी लोक व्यवहार का ज्ञान, तो ऐसे अलग अलग हेडिंग डाल के भी आप लिख कर संबंधित दोहे से स्पष्ट कर सकते हैं। लेकिन ये चूँकि छोटा प्रश्न है तो इसलिए आप इसमें हेडिंग मत डालिए, बस बताते हुए कि इन इन प्रकार के ज्ञानों का परिचय मिलता है और दो तीन दोहे उदाहरण दे दीजिए। आपको लघु प्रश्न में दो उदाहरण दो उदाहरण या तीन उदाहरण चल जाएँगे। अष्टछाप से आप क्या समझते हैं? अष्टछाप के विषय में आपके मैटर में अभी मैंने भी बताया था। रीतिमुक्त स्वच्छंद प्रेम काव्यधारा में घनानंद का स्थान, तो इसमें ऐसे बताना होगा कि रीतिमुक्त स्वच्छंद प्रेम काव्यधारा की विशेषताएं क्या हैं, फिर घनानंद के काव्य में वो विशेषताएं किस प्रकार से हैं। पद्माकर के होली वर्णन की विशेषताएं, ये भी मैटर में है। होली वर्णन मतलब वो जो चित्रात्मकता है पद्माकर के काव्य की और उनकी भाषा का जो वैशिष्ट्य है कि उसमें लोक जीवन की जो ध्वनियाँ हैं, तो उसके आधार पे आपको लिखना है। तो बस ये है कि अनावश्यक विस्तार आपको अधिन्यास में नहीं करना है कि आपके पास बैठने बैठ के करना है, आपको कोई टाइम लिमिट नहीं है तो आप दो उत्तर पुस्तिकाएँ भर रहे हैं, तो इससे नहीं चलेगा। आपको समझना है और फिर प्रश्नानुसार लिखना है और इसको आपको बहुत ही गंभीरता से लेना है, क्योंकि अगर आपको अच्छी डिवीज़न लानी है तो तीस अंकों का ये है, आप जितना अच्छा प्रस्तुतिकरण करेंगे उतना ही आपको जो टर्मिनल के अंक और इसके साथ मिलके आप टोटल आपका रिजल्ट अच्छा होगा। तो इस प्रकार से आपने देखा कि एम ए एच I एक सौ एक तथा एक सौ दो के पाठ्यक्रम के आधार पर जो अधिन्यास हैं, और अब एक नज़र आप ये देखिए जो M A H I zero one के छात्र हैं जो प्रवेश सत्र जनवरी 2020 के हैं, जिनका एक वर्ष दिसंबर 2020 में पूरा हो रहा है, तो उनका M A H I zero one का जो PAPER है वो ये वर्तमान के एम ए एच I एक सौ एक और एक सौ दो को मिलाकर है। M A H I zero one Hindi काव्य, आदि काव्य, भक्ति काव्य और रीति काव्य, इसके अधिन्यास पे एक दृष्टि हम लोग डालते हैं। देखिए इसमें तो वो सम्मिलित प्रश्न मिलेंगे जो कि अभी हमने देखा कि 101 में भक्ति काल शुरू के आदिकाल के कवि और कुछ भक्ति काल के हैं, और दूसरे वाले में भक्ति काल के और रीति काल के कवि हैं, इसमें सम्मिलित हैं। ये प्रश्न पत्र दोनों को मिला के है, ये आठ क्रेडिट का पहले चलता था। तो इसमें इसको देखिए, हमारे जो दिसंबर 2020 की परीक्षा देने वाले जो जनवरी सत्र 2020 के छात्र हैं, तो उसमें विद्यापति का मैथिल कोकिल वाला प्रश्न है, वात्सल्य और श्रृंगार वाला जो भी हम लोगों ने डिस्कस किया वो सूरदास का, मीरा के काव्य में प्रेम और भक्ति के स्वरूप वाला है, इस पर हम लोग विचार कर चुके हैं। पृथ्वीराज रासो की प्रामाणिकता पर इसमें शॉर्ट क्वेश्चन है, कबीर की प्रासंगिकता है, कबीर पर नाथ सिद्ध का प्रभाव, लगभग वही प्रश्न है। घनानंद के प्रेम संबंधी दृष्टिकोण पर प्रकाश डालिए इसमें है, तो उसी प्रकार से लिखना है। देखिए आप लोगों को हमेशा ये ध्यान रखना है कि किसी भी कवि पर जो ये जिस प्रश्न पे हम विचार कर रहे हैं तो कवि को जब आप पढ़ते हैं तो सबसे पहले आपको ये देखना होगा कि वो किस युग का है, हिंदी काव्य साहित्य के किस युग का वो कवि है। और उस युग में अगर कोई काव्य धाराएँ अलग अलग काव्य धाराएँ थी तो उन काव्य धाराओं में वो किस काव्य धारा के अंतर्गत पड़ता है। दूसरी चीज़ है कि उस युग विशेष की, देश की, समाज की परिस्थितियाँ क्या थी, राजनीतिक परिस्थितियाँ, सामाजिक, धार्मिक, सांस्कृतिक क्या परिस्थितियाँ थी, और उन परिस्थितियों में उस कवि ने किस प्रकार से जो समाज है उसको अपना जो अप्रतिम योगदान जो दिया है वो किस रूप में उसने दिया है, उसने उन परिस्थितियों को किस रूप में लिया और उसने आदर्श और यथार्थ की किस कल्पना को काव्य में प्रस्तुत किया और उसका जो सामाजिक साहित्यिक योगदान है वो आपको जानना चाहिए, तभी आप प्रश्नों का उत्तर दे पाएंगे जिस प्रकार से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो और उसके बाद आपको ये देखना है कि उस कवि ने किन विषयों पे लिखा, उसकी मूल जो दार्शनिक चेतना है या विचारधारा है वो कौन सी है, तो वो किस रूप में प्रतिफलित होती है उसके काव्य में और किन किन विषयों पे उसने लिखा, यानी कि मतलब किन किन रसों की अभिव्यंजना हुई है, उसकी मुख्य रचनाएं कौन कौन सी हैं कवि की। उन रचनाओं का थोड़ा वैशिष्ट्य इसलिए कि आपको व्याख्या में भी उत्तर देना होगा, तो व्याख्या में रचना के विषय में अगर आपको पता होगा तो आप विशेष के बिंदु आसानी से बना पाएंगे। और दूसरी चीज़ है भाव पक्ष ये हो गया कि उस विषय क्या लिया और फिर उस विषय को लिखा कैसे, अर्थात कला पक्ष। कला पक्ष यानी भाषा, छंद, अलंकार इत्यादि। तो इसमें उस कवि का क्या योगदान रहा, भाषा, छंद, अलंकार इत्यादि में उसने किस प्रकार का प्रयोग किया या कोई नया प्रयोग किया या क्या योगदान उसका रहा, ये सब आपको। तो जब किसी कवि पर भाव और कला दोनों दृष्टियों से आप अध्ययन कर लेंगे तो उस पर किसी भी प्रश्न का उत्तर आप दे सकते हैं। बस प्रस्तुतिकरण में आपको ध्यान रखना है कि प्रश्नानुसार ही आपको उत्तर लिखना है। अब हम लोग एक उदाहरण व्याख्या का देख लेते हैं, जो जायसी के काव्य से एक व्याख्या का उदाहरण हम पीपीटी में प्रदर्शित करते हैं। नक्शे खंड से ये उदाहरण है व्याख्या का। इसमें पद्मावती की मांग का वर्णन किया है जायसी ने, जो सिर पर सुशोभित मांग होती है वो किस प्रकार सुशोभित हो रही है, इसको अनेक प्रकार के रूपकों, उपमाओं के माध्यम से और विशेष रूप से उत्प्रेक्षा अलंकार का चमत्कार इसमें दिखाई दे रहा है, आप देख सकते हैं। इस देखिए व्याख्या में सबसे पहले आपको संकेत लिखना है जो पंक्तियाँ दी हुई हैं, और उसके बाद संदर्भ। संदर्भ आपको पहले से तैयार कर लेना चाहिए जिससे कि परीक्षा में आप जल्दी से लिख पाएँ। और कुछ जो विशेष व्याख्या लिखने के बाद जो काव्यगत सौंदर्य या विशेष आप लिखते हैं उसके बिंदु भी आपको कुछ सामान्य बिंदु तैयार कर लेने चाहिए। और कुछ तो संदर्भवत ही होते हैं, कुछ उस पद्यांश विशेष से ही हो पाते हैं, तो उसको आप उसी समय लिखिए। अब इसमें देखिए प्रसंग में लिखा हुआ है, बस प्रसंग बहुत संक्षिप्त लिखा जाता है। प्रसंग का अर्थ होता है प्रकर्षण संग्रह, मतलब जो कथा चल रही है या जो बात कही गई उसके बारे में एक संगति उपस्थित करना कि इसमें इस बात का वर्णन किया गया। फिर व्याख्या तो अर्थ होता है, अर्थ को थोड़ा और स्पष्ट किया जाता है, इसलिए व्याख्या को मैंने नहीं लिखा है। व्याख्या आप रीडर से देख के करेंगे। व्याख्या के लिए जो छोटी वाली पुस्तक है वो उसमें दिया हुआ है सब, और उसमें वो भी दिए हैं, शब्दों के अर्थ भी दिए हुए हैं आपको, और शुरू में कवियों का और रचनाओं का परिचय भी दिया है, वो पढ़ते हुए आपको करनी है। और हमेशा इस बात का ध्यान रखिए कि पहले आपको विश्लेषणात्मक प्रश्न तैयार करने हैं बड़ी वाली पुस्तकों से, उसके बाद आपको व्याख्या में आगे बढ़ना है। काव्यगत सौंदर्य में देखिए आप जैसे पीपीटी में कि देखिए रस, छंद, अलंकार, भाषा, गुण, ये सब हेडिंग पढ़ सकते हैं और इनके अंतर्गत आप दे सकते हैं काव्य सौंदर्य लिख सकते हैं उस कवि का संबंधित पद्य जो है जिसकी आप व्याख्या कर रहे हैं। इसके बाद हम एक नज़र देखते हैं कि पिछली साल का जो MAHI-01 Hindi काव्य, आदि काव्य, भक्ति काव्य और रीति काव्य का प्रश्न पत्र सत्रांत परीक्षा का पीपीटी पर देखिए आप, इसमें जिस प्रकार से अंकों का वितरण होता है उसी प्रकार से आपको उत्तर देना होगा। और चूँकि समय सीमित होता है तो आपको अपनी जो लेखन की गति है और उपलब्ध समय है और प्रश्नों में जो अंक हैं, जितने अंक का प्रश्न है उसके अनुसार उत्तर देना चाहिए। जैसे कि व्याख्या है, व्याख्या अगर प्रश्न पत्र में है तो एक व्याख्या दो पेज तक आप कर सकते हैं। पाँच अंकों वाली टिप्पणी या प्रश्न आपको डेढ़ पेज या दो पेज का करना चाहिए। सोलह से पच्चीस अंकों वाले जो दीर्घ प्रश्न होते हैं वो कम से कम चार पेज और दस अंकों के प्रश्न कम से कम तीन पेज अवश्य होने चाहिए। अब चलते हैं प्रश्न पत्र के प्रश्नों पर एक नज़र। देखिए इसमें पहला प्रश्न है, पृथ्वीराज रासो राजनीतिक विडंबना का काव्य है, स्पष्ट कीजिए। तो इस प्रकार के कथनात्मक प्रश्न आ जाते हैं क्योंकि एमए स्तर पे आपको जो मैं बता रही हूँ कि किस प्रकार से अध्ययन करना है, कवि की जो वैचारिक पृष्ठभूमि है, उसके समय के समाज की जो पृष्ठभूमि है, उसको लेके आपको अध्ययन करना है, तभी आप इस प्रकार के कथनात्मक प्रश्नों का उत्तर दे पाएंगे। अब राज राजनीतिक विडंबना का काव्य है तो इसका मतलब है कि तत्कालीन जो राजनीतिक परिस्थितियां हैं और उनमें मतलब जो सामंतों के पास भूमियां होती थीं अपनी अपनी, और वो आपस में वो उनमें दुश्मनी रहा करती थी, वो लड़ते रहते थे और कन्याओं का अपहरण होता था, तो मतलब ये इसी प्रकार के कामों में वो लिप्त रहते थे। और उनके जो दरबार के चारण कवि होते थे वो उनकी वीरता का यशोगान करते थे, बढ़ा चढ़ाकर वर्णन करते थे। तो वीर और श्रृंगार रस उस समय की रचनाओं में मिलता है। तो किस परिप्रेक्ष्य से प्रभावित है रचना, और ये तो पृथ्वीराज रासो भी उसी परंपरा का काव्य है। तो ये इस प्रकार से शुरुआत करते हुए आपको उसकी विशेषताएं लिखनी और जिससे ये राजनीतिक विडंबना स्पष्ट हो, इस प्रकार बीच बीच में आपको उदाहरण देने हैं और अपनी बात कहनी है। अगला प्रश्न देखिए, कबीर की काव्य भाषा एवं काव्यशिल्प उनकी सामाजिक चेतना के अनुरूप निर्मित हुए हैं। जाहिर है कि जिस प्रकार का विषय होगा तो उसको जब व्यक्त करेगा कवि तो उसकी शैली भी उसी प्रकार की होगी। तो कबीर के मामले में तो खासतौर से कहा जाता है कि भाषा पर उनका ज़बरदस्त अधिकार था, वो वाणी के डिक्टेटर माने जाते हैं। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने बहुत लिखा है इस पर।
कि भाषा कुछ कबीर के सामने लाचार सी नज़र आती है, जो जो वह इस लापरवाह फक्कड़ की किसी भी फरमाइश को ना नहीं कर सकती, ये सब उन्होंने कहा है। तो कबीर का भाषा संबंधी अधिकार और उनकी सामाजिक चेतना दोनों इसमें लिखते हुए आपको उदाहरण देना है। पद्मावत में जायसी ने धार्मिक कट्टरता पर प्रेम की विजय दिखाई है, प्रमाण सहित विवेचन कीजिए। जो इस तरह का प्रश्न है तो धार्मिक कट्टरता पर प्रेम की विजय। अब प्रेम की विजय तो प्रेम की पीर के अमर कवि जायसी हैं ही, और पद्मावत में उन्होंने लौकिक प्रेम कहानी का वर्णन किया है। तो आप उस समय की कथा देखिए, वो जो लौकिक प्रेम कथा थी जो उन्होंने वर्णन किया है रत्नसेन और पद्मावती की कहानी का, तो उसमें अलाउद्दीन होता है, वो पद्मावती को प्राप्त करना चाहता है, तो अलाउद्दीन चढ़ाई कर देता है चित्तौड़ पर। तो उसको वहाँ पे पद्मावती सती हो जाती है, तो उसको अंत में पद्मावती नहीं मिलती, उसकी केवल राख मिलती है। और तो कवि इस प्रकार का लिखता है, उस समय का जो वर्णन करता है अपने पद्मावत में, तो उस, उसे ये समझ में आता है कि धार्मिक कट्टरता और उन्माद से प्रभावित था अलाउद्दीन, और वो चित्तौड़ पर एक तो धार्मिक रूप से विजय भी करना चाहता था, उसे इस्लाम का अनुयायी बनाना चाहता था, और दूसरे वो पद्मावती को प्राप्त करना, तो दोनों ही उसे जब पूरा चित्तौड़ नष्ट हो गया, सभी लोग मर गए, तो वो किसे इस्लाम बनाएगा, और पद्मावती की भी राख ही उसे मिलती है, तो उसकी धार्मिक कट्टरता उस तरह से प्रेम की विजय। तो आप कथा तत्व इसमें लिखेंगे उसका, और जो प्रश्न जिस प्रकार का है उस प्रकार से उत्तर आप देंगे। और वैसे भी जो सूफ़ी कवि हैं, जो प्रेम मार्गी काव्य धारा के भक्ति काल के कवि हैं, उन्होंने हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतिपादन किया है, तो निश्चित ही उन्होंने कट्टरता का विरोध किया है, तो उनके काव्य में उस प्रकार के तत्व हैं ही। भक्तिकालीन काव्य मध्यकालीन सत्ता विमर्श में सशक्त हस्तक्षेप है। भक्ति साहित्य के आधार पर इस कथन की व्याख्या। इसमें पूरे भक्ति काल की जो विशेषताएं हैं, जो सत्ता विमर्श से उनका संघर्ष है, जो मैंने भक्ति काल के बारे में आप लोगों को बताया, मीराबाई के संदर्भ में बताया कि उनका जो संघर्ष था वो वर्चस्ववादी, जो पुरोहितवादी संस्कृति थी, ब्राह्मण वर्चस्व वाली, उससे विरोध था उनका, और जन जन में जो एकता है उसका प्रतिपादन को करना था। वो भक्ति काल के कवियों ने एक सहज मानव धर्म को अपने काव्य में प्रस्तुत किया, जो सभी के प्रति समान है, सभी सभी व्यक्ति उस धर्म में समान है और सभी परमेश्वर को प्राप्त कर सकते हैं। उसको प्राप्त करने के मार्ग भिन्न भिन्न हो सकते हैं, लेकिन परमात्मा जो है उसके लिए सभी व्यक्ति समान है, ना कोई छोटा है ना कोई बड़ा है। तो ये जो चेतना है, ये चाहे हम निर्गुण काव्यधारा में देखें या सगुण काव्यधारा में, या तो चाहे ज्ञान मार्गी चाहे प्रेम मार्गी कवियों में, या राम भक्त कवियों में या कृष्ण भक्त, सभी में ये सत्ता विमर्श में हस्तक्षेप दिखाई देता है। तो इसमें सभी के बारे में आप लिखेंगे और उदाहरण देंगे। सूर की प्रेम संवेदना मध्यकाल की सामंती संस्कृति और विदेशी सांस्कृतिक चुनौतियों के संदर्भ में एक नई सांस्कृतिक चेतना का निर्माण करती है। तो अब ये आप जानते हैं कि पूरा जो भक्ति काल है उस समय में मुगल साम्राज्य का शासन चल रहा था भारत में। तो जब विदेशी विजातीय शासकों का समय था और भारतीय जनता को कुछ अपनी संस्कृति के प्रति उनमें गौरव भावना भी अगर नहीं होगी तो वो अपना विकास नहीं कर पाएँगे, सामाजिक विकास अवरुद्ध हो जाएगा। तो इस दृष्टि से भक्तिकालीन कवियों ने सोचा और जब सामाजिक वैषम्य दूर होगा तभी समाज का विकास होगा। तो इस दृष्टि से सभी ने तो सूर की एक जो काव्य संवेदना है वो इस रूप में अलग प्रकार की है। उन्होंने जो ब्रज के आभीरों की जो संस्कृति थी, जो लोक संस्कृति थी, उसको, उसका अपने काव्य में आधार लिया और जो प्रेम के उन्मुक्त स्वरूप को लेकर और कृष्ण की भक्ति को लेकर जो उन्होंने काव्य रचा, उसमें जो विदेशी सांस्कृतिक चुनौतियाँ जो उस समय की थीं, उस उसके संदर्भ में एक नई चेतना का निश्चित रूप से निर्माण होता है और कहीं वो चेतना किसी भी रूप में मतलब जो उसमें मानव मात्र की समानता का प्रतिपादन है, जो प्रेम तत्व है और जो जो अकुंठ जो भाव भाव वैभव का चित्रण है, वो कहीं ना कहीं इक्कीस पड़ते हैं और जो समकालीन संस्कृतियाँ थीं उससे वो भारतीय संस्कृति के गौरव का आख्यान करते हैं इस प्रकार से कि इसमें जो भारतीय संस्कृति है इसके मूल में जो चेतना है वो सामाजिक विकास की जो चेतना है वो अपने में विशिष्ट है। तो ये सब लिखना है आपको। तो उनकी प्रेम संवेदना और उनकी कृष्ण भक्ति के संदर्भ में जो उनकी सांस्कृतिक और सामाजिक चेतना है उसका आपको वर्णन करना है और उदाहरण देने हैं। मीरा के काव्य में अभिव्यक्त स्त्री चेतना इसमें पर्याप्त मैं बता चुकी हूँ। तुलसी ने अपने युग के संदर्भ में एक वैकल्पिक समाज के आदर्श को, मतलब वही जो रामचरितमानस में राम राज्य का आदर्श है उसके बारे में आपको लिखना है। बिहारी और घनानंद की सौंदर्य तुलना, सौंदर्य वर्णन की तुलना तो इस रूप में हो जाएगी कि एक तो रीतिबद्ध कवि हैं और एक रीति मुक्त हैं, तो निश्चित ही इसमें परिपाटीबद्ध वर्णन होता है रीतिबद्ध काव्य में। तो बिहारी जो परिपाटीबद्ध काव्य के अंतर्गत हैं, रीति ग्रंथ का उदाहरण प्रतीत होती है, उनकी जो कविता है वो लक्षण ग्रंथों का उदाहरण लगती है। और घनानंद ने इस परिपाटी से बिल्कुल मुक्त स्वच्छंद रूप से अपना काव्य लिखा, अपने उसमें जो भावानुभूति है उसकी वैयक्तिकता उनके काव्य में है, स्वच्छंद प्रेम काव्य धारा के वो कवि हैं, तो निश्चित ही उनके सौंदर्य चित्रण में अंतर होगा। बिहारी जहाँ ऊपरी सौंदर्य का चित्रण करेंगे और घनानंद भीतरी या भावात्मक सौंदर्य का चित्रण करते हैं। तो और बिहारी में जहाँ संयोग पक्ष की प्रधानता है, घनानंद के काव्य में वियोग पक्ष की प्रधानता है, तो सौंदर्य वर्णन में अंतर आ ही जाएगा। जहाँ एक स्थूल सौंदर्य वर्णन बिहारी में स्थूल सौंदर्य वर्णन दिखाई देगा, घनानंद में सौंदर्य वर्णन की सूक्ष्मता को हम देख सकते हैं। अब ये देखिए व्याख्या के उदाहरण हैं। तो व्याख्या कबीर का दिया हुआ है, जायसी से दिया हुआ भी मैंने उदाहरण में भी बताया। फिर देखिए सूर का दिया हुआ है, तो जब आप व्याख्या पढ़ेंगे तो स्पष्ट हो जाएगा। बाद वाला घनानंद का है। अब आपको ये जानना होगा कि व्याख्या के अंतर्गत आप क्या तैयार कर लें। कोर्स भी देखिए बहुत है, आप प्रश्नों पर विशेष नज़र रखिए, व्याख्या वो हो जाएगी। जब आपको प्रश्न समझ में आ जाएगा तो व्याख्या में जितना परिचय दिया है उससे हो जाएगा। फिर भी अगर आपको ये जानना है कि विशेष तैयारी क्या करें तो मैं बता दे रही हूँ, आप लोग नोट कर लीजिए कि व्याख्या के अंतर्गत जो तैयारी करनी है उसमें क्या क्या विशेष रूप से कबीर के पद्यों में जो दिए हुए हैं उसमें से एक, तीन, पाँच, छः, सात, नौ, दस, ग्यारह, बारह, चौदह, पंद्रह, सोलह, बीस, बाईस और चौबीसवां पद्य। और मलिक मोहम्मद जायसी की पद्मावत से नक्शे खंड तथा नागमती वियोग खंड की व्याख्या तैयार कर लीजिए। गोस्वामी तुलसीदास जी से विनय पत्रिका और कवितावली के पद्यांशों की व्याख्या तैयार करनी है। सूरदास के विनय के पदों में पहला, दूसरा, पांचवा, ग्यारहवां, चौदहवां, पंद्रहवां, वात्सल्य से पहला, पांचवा, सातवां, आठवां, ग्यारहवां, तेरहवां, सोलहवां, सत्रहवां, भ्रमर गीत से तीन, पाँच, छः, सात, आठ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, सत्रह, उन्नीस, तेईस, पच्चीस, छब्बीस कर लीजिए। वैसे भ्रमर गीत सबसे महत्वपूर्ण है। मीराबाई में सामान्य रूप से सभी पद्य देख लीजिए। बिहारी में सभी पढ़ना है। घनानंद में दो, चार, सात, आठ, नौ, ग्यारह, सोलह, सत्रह, अठारह, पच्चीस ये छंद तैयार कर लीजिए। और बाकी सामान्य रूप से तो आपको सभी पढ़ना है, लेकिन विशेष रूप से मैंने बता दिया कि इनकी तैयारी कर लीजिए। जैसे आपको रस, छंद, अलंकार और विशेष इत्यादि सहित जो तैयारी करनी है उसके संदर्भ में बता रही हूँ। इस प्रकार आज हम लोगों ने MAHI के आदि भक्ति एवं रीति काल संबंधी इन प्रश्न पत्रों में अध्ययन और प्रस्तुतिकरण के तरीकों के बारे में चर्चा की है। अब आप स्वाध्याय कीजिए और जो समस्याएं आपको आएँ उनको आप कमेंट बॉक्स में भेज सकते हैं और फिर आपकी आवश्यकता अनुसार समाधान अगले व्याख्यान में किया जा सकता है। इसी के साथ आज की चर्चा को हम लोग यहीं पर समाप्त करते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आभार।